मुवी की स्टार्टिंग जैक फ्रोस्ट को दिखाने से होती है जो की जमे हुए लेक में से बाहर निकलता है और कई सालों से जमे हुए होने के कारण उसे अपनी पिछली लाइफ के बारे में जरा भी याद नहीं होता उसे बद चंदा मामा ने उसका नाम बताया था आगे ज थोड़ी देर बाद उसे जंगल के बीचों बीच में एक छोटा सा गाव नजर आता है और वहाँ पहुचने पर उसे पता चलता है कि लोग उसे देखी नहीं सकते क्योंकि कोई भी उस पर अब यकीन नहीं करता इसके बाद हमें 300 साल आगे का टाइम दिखाया जाता है जहा उपर एक काला साया आता है जो कि पीच था जिसे देखकर नौस तुरन इस्टर बनी तुट फेरी और सेंडी मैन को बुलाता है दर असल ये सबी लोग गाडियन्स होते है जो कि बच्चों को हमेशा खुश रखने का ट्राय करते है बनी इस्टर पर बच्चों को उसके बना आने पर नौर्ड बताता है कि उसने अभी अभी यहाँ पर पीच को देखा है लेकिन कोई भी उस पर विश्वास नहीं करता क्योंकि उन्होंने पीच को काफी टाइम पहले ही हरा दिया था तबी सेंडी सभी को चंदा मामा की तरब देखने का कहता है और जब सब लोग उस समझता है लेकिन वो चंदा मामा के फैसले के खिलाफ नहीं जा सकता दूसरी तरफ हम जैक को देखते है वो बच्चों को तंग करते हुए काफी इंजॉय कर रहा था तबी उसे जीमी नाम का एक बच्चा दिखता है जिसकी मौम उसे कहती है कि जैक फ्रॉस जैसी कोई और यही बात जीमी अपनी चोटी सिस्टर को बता रहा था कि आज रात को तुत्फेरी आकर उसका दात लेकल जाएंगी तो खिड़की से ये सारी बाते जैक सुन रहा था और उसे काफी दूख होता है कि आखिर बच्चे उस पर विश्वास क्यों नहीं करते तबी वो जैक को बताता है कि चंदा मामा ने उसे बात क्यों नहीं बताई तबी जैक और बनी के बिच कहा सुनी हो जाती है कि जैक कभी भी गार्डियन नहीं बन सकता क्योंकि बच्चे उस पर विश्वास ही नहीं करते अब इस लड़ाई को रोकने के लिए नौल जैक को अपने चुनते हैं उसमें जरूर कोई ना कोई खास बात होती है और उसे भी अपनी पावर को पहचानना होगा जिससे सेंटर ऑप पावर कहते हैं तबी बनी आकल दोनों को बताता है कि तुट पैलेस पर कोई गड़बड हुई है तो फिर सभी लोग नौर्ट के साथ वहाँ पर आता है और कहता है कि कई सालों तक गुमना में की जिना कैसा लगता है मुझसे पूछो लेकिन अब मैं वैसा नहीं जियूंगा मेरे नाइटमेर से मैं बच्चों को यकिन दिला दूगा कि गार्डियन जैसी कोई चीज नहीं होती साथी में वो जैक को ये भी बताता है कि अ जैक का भी एक दात है जिसमें उसकी बच्चपन की यादे थी जैक ये सुनकर काफी खुश होता है क्योंकि उसे लग रहा था कि इससे पहले उसकी कोई जिन्दगी नहीं थी लेकिन तभी बात करते वक्त उत्फेरी कमजोर हो जाती है जिसे देखकर नौर्ट सभी को बतात है कि हम लोगों को एक साथ सभी बच्चों की दात जमा करने होंगे जिसमें जैक भी उनका साथ देता है क्योंकि उसे अपने दात चाहिए थे जिससे वो अपने पास्ट के बारे में जान सकता है जिसके बाद सब लोग काफी इंजॉय करते हुए बच्चों के दात जमा करन देता है और अब सिब जैक और सेंडी ही जगे हुए थे तभी उन्हें बाहर पीछ दिखता है तो दोनों भी उसका सामना करने के लिए जाते है इदर जैमी की सिस्टर आवाज सुनकर जैमी के रूम में आती है और वो गलती से एक पोल्टर में चली जाती है इस तरफ सेंडी काफी मारता है और अब तक बाकी के गार्डियंस भी उससे लड़ने के लिए वहाँ पर आ गए थे लेकिन उससे पहले ही लड़ाई के दोरान पीछ सेंडी को जान से मार देता है जिसके बाद वो सभी गार्डियंस पर अपने नाइट मेर से हमला करता है मगर जैक बीच में आकर उन सभी नाइट मेर्स को फ्रीज कर देता है आगे जब अगले दिन सब लोग सेंडी का फ्यूनरल कर रहे थे तब हम देखते हैं कि वहाँ पर जैक नहीं होता वो उदास होकर एक साइड में बैठा हुआ था दरसल उसे लग रहा था कि सेंडी की मौत उसी के कातन तबी बनी सभी को कहता है कि अगले दिन इस्टर है और हम सब लोगों को मिलकर बच्चों को इस्टर के एक्स देने होंगे जिससे वो हम लोगों पर फिर से यकीन करना शुरू कर देंगे और जब वे लोग बनी की केवस में आते है तबी उन्हें वहाँ पर जेमी की सिस्ट कर सकता है और उन सभी का एक साथ होना जरूरी है लेकिन जैक कहता है कि वो जेमी की सिस्टर को छोड़कर तुरंत वापस आ जाएंगा जिस पर सब लोग एगरी होते है वही जब जैक बैनी की सिस्टर को रखकर वापस आ रहा था तबी उसे किसी की आवाज सुनाई देती ह जो कि उसी का नाम पुकार रही थी जैक उस आवाज को फॉलो करते हुए पीछ के ठिकाने पर आता है जहाँ पर पीछने सभी बेबी तुद को कैद करके रखा हुआ था जैक उन्हें छुडाने की कोशिश करता है तबी एक बार फिर से उसे वही आवाज सुनाई देती है जो की दात जिस जगह पर रखे हुए थे वहाँ से आ रही थी तो जैक तुरंच जाकर उसमें अपने दात धुंडने लगता है उतने में ही वहाँ पर पीछ आ जाता है जिसके पाद जैक के दात होते है जैक उसे लेने के लिए पीछ के पीछे जाता है लेकिन पीछ उसका क पर भी यकिन करना बन कर दिया है जिससे हम समझ पाते हैं कि पीछ इसलिए जैक का टाइम उसके केव में बरबाद कर रहा था वही जब सब लोग जैक के हाथ में उसके दाद देखते हैं जिससे वो समझ जाते हैं कि वो पीछ के साथ था इसलिए बनी उसे काफी सुनाता है जि पर थोड़ी देर बाद पीच आकर जैक को समझाने की कोशिश करता है कि वो दोनों एक ही जैसे है और अगर एक टीम में आ जाए तो वे लोग दुनिया पर राच कर सकते है लेकिन जैक उसे साप साप मना कर देता है क्योंकि वो बच्चों को डराने में यकीन नहीं करता जिसक बेबी तूत को बचाने के लिए जैक अपनी चड़ी पीच को दे देता है जिसे लेकर पीच उस चड़ी को तोड़ देता है और फिर वो बेबी तूत और जैक को खाई में फिक देता है जहाँ पर हम जैक को काफी उदास देखते है तब ही बेबी तूत उसे उसके दात को बचा लेता है लेकिन इस सब में बरफ तूट जाती है और जैक उसके अंदर गिर जाता है जिसके कई सालों के बाद चंदा मामा ने जैक को पावल दे कर वापस जिन्दा किया क्यूंकि जैक ने उसकी सिस्टर की जान बचाय थी अब ये सब देखने के बाद जैक समझ जाता ह कि चंदा मामा ने उसे बच्चों की रक्षा करने के लिए उनका गार्डियन बनाया है जिसके बाद जैक वहाँ से निकलने के लिए सबसे पहले तो आइस की मदद से अपनी चड़ी को ठीक करता है और फिर वो बेबी तुद को छुडाने के लिए पीछ के ठीकाने पर आता है लेकिन उसे पता चलता है कि सारे बेबी तुद उड़ नहीं सकते क्योंकि दीरे दीरे सबी बच्चों ने गार्डियन्स पर विश्वास करना बन कर दिया है लेकिन सिर्फ अभी एक ही बच्चा बाकी था जो कि अभी भी गार्डियन्स पर विश्वास करता है और वो और को बनी बनाकर जेमी को एंटरटेयन करता है लेकिन आखिर में जेमी समझ जाता है कि ये बनी नहीं बलकि जैक फ्रॉस्ट कर रहा है और जैक का नाम लेते ही वो उसे देख पा रहा था क्योंकि अब उसे यकीन हो गया था कि जैक रियली में है और जब वो दोनों बाते कर रहे थे कि तभी बहार नौलत और सभी लोग आ जाते हैं जिनकी हालत काफी बुरी थी हम देखते हैं कि बैनी साइज में छोटा हो गया है क्योंकि बच्चों के यकीन ना करने की वज़े से उसकी पावर कम होती जा रही है और इसलिए वो छोटा ह हो गया है सब लोग जेमी को देखकर काफी खुश होते हैं तभी वहाँ पर पीछ आ जाता है तो जैक उससे लड़ने के लिए जाता है लेकिन अब पीछ काफी स्टॉंग हो गया था जिसके चलते जैक उसके सामने टिक नहीं पाता और पीछ जेमी को डराने के लिए आता है जिससे देखकर जेमी जैक को कहता है कि उसे काफी डर लग रहा है तभी जैक को अपनी सिस्टर की याद आती है कि कैसे उसने मस्ती करके उसकी जान बचाई थी जिससे वो समझ जाता है कि उसकी सेंटर पावर मस्ती करना है दर असल वो मस्ती करके बच्चों को खुश करवा सके इसलिए उसे गार्डियन बनाया गया था जिसके बाद जैक पीछ पर बरफ के गोले मारता है और फिर जेमी के साथ मिलकर उसके सबी दोस्तों को जगा कर उनके साथ काफी मस्ती करता है जिससे अब सब लोग जैक को देखने लगे थे तब ही पीछ अपनी दार्कनेस लेकर उन पर हमला करने के लिए आता है जिसे देखकर बच्चे उसका सामना करने के लिए उसके सामने आते है और बच्चों के पीछ के डार्कनेस को हाथ लगाते ही सैंडी फिर से जिन्दा हो जाता है और बाकी के गार्डियन्स की पावर भी वापस आ जाती है जिससे अब सभी बच्चे उन पर दोबारा यकीन करना स्टार्ट करते हैं वही पीछ को होशाने पर उसे पता चलता है कि बच्चों के यकीन ना करने की वज़र से वो फिर से इन्वीजिबल हो गया है और जब वो डर के मारे वहाँ से भाग रहा था तबी गार्डियन्स उसे रोक लेते हैं जिने देख कर पीछ कहता है कि वो डर को हमेशा के लिए नहीं भगा सकते वो वापस जरूर आएंगा ये कहते ही पीच के नाइटमेर्स उसका डर स्मेल करके उस पर हमला कर देते हैं जिसके बाद सब कुछ ठीक हो जाने के बाद जैक बच्चों के गार्डियन्स बनने की कसम खाता है कि वो अपनी जान दाओ पर लगा कर बच्चों की रक्षा करेंगा जिसे सुनकर गार्डिय चुपना है